नमस्कार, स्वागत है आपका खास कार्यक्रम जिसका नाम है आमने सामने। आज का मुद्दा है यहाँ पर देखा जाए sachin pilot, क्योंकि sachin pilot को कोई भी जिम्मेदारी नहीं मिल रही, कोई भी बड़ा पद नहीं मिल रहा, CM बनने का सपना भी टूटता हुआ नजर आ रहा है। एक के बाद एक खास जानकारी हम आपको देते हैं sachin pilot को लेकर, लेकिन ये जो खास कार्यक्रम है आज यहाँ पर उनकी एक बड़ी जिम्मेदारी को लेकर ही है कि जल्द ही ऐलान हो सकता है, लेकिन पायलट को वो जिम्मेदारी चाहिए नहीं चाहिए ये सवाल बना हुआ है। देखा जाए यहाँ पर तो सुखजिंदर सिंह रंधावा और साथ ही साथ केसी वेणुगोपाल, पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा और राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है कांग्रेस पार्टी के मल्लिकार्जुन खड़गे, इन सब की खास बैठक हुई थी आज। जल्दबाजी में इन्हें बुलाया गया और कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रदेशाध्यक्ष पद को लेकर फैसला लेने की बात कही जा रही है। कहा जा रहा है कि पायलट को शायद अगली बार मौका दिया जाए, इस बार एक बार फिर से गहलोत का को ही CM बनाया जाएगा, पार्टी रिपीट होती है तो, और साफ तौर पे सारे नेता श्योर है कि पार्टी आसानी से रिपीट होगी, क्योंकि देखा जाए यहाँ पर तो पायलट अब फिर से बगावत नहीं कर रहे, लेकिन प्रदेशाध्यक्ष पद देने के बाद अब पायलट को की जा रही है। क्या उन्हें ये पद चाहिए? क्योंकि लड़ाई तो यहाँ पर CM पद को लेकर है, तो यहाँ पर प्रदेशाध्यक्ष पद का वो क्या करेंगे? उनके समर्थक जो है लगातार यहाँ पर कहते नजर आते हैं हमारा CM कैसा हो, sachin pilot जैसा हो। तो इसी मुद्दे को लेकर यहाँ पर बात करेंगे और समझेंगे कि आखिरकार यहाँ पर जो प्रदेशाध्यक्ष बनाने की जिम्मेदारी यहाँ पर पायलट को दी जा रही है उसको लेकर क्या कुछ कहेंगे। मेरे साथ कपिल यहाँ पर है, उनसे सवाल लेते हैं कि बार बार अब ये कहा जा रहा है कि प्रदेशाध्यक्ष पद यहाँ पर कहीं ना कहीं पायलट के नाम किया जा सकता है या फिर डिप्टी CM पद दोबारा से उन्हें दिया जा सकता है, तो क्या लगता है कि पायलट उस पद को अपनाते हुए नजर आएंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि पायलट को मुख्यमंत्री पद के अलावा कोई भी जिम्मेदारी सौंपी जाती है तो वो बेतुकी है, बेकार है। और पायलट भी कहीं ना कहीं इस बारे में पहले ही कह चुके होंगे और बार-बार वो यही दोहरा रहे हैं कि उन्हें मुख्यमंत्री पद का जो दावेदार है वो बनाया जाए। चुनाव में अगर वो जीत हासिल करते हैं तो मुख्यमंत्री बन पाएंगे, नहीं तो वो रह जाएंगे। क्योंकि जिस तरीके से लगातार हम देख रहे हैं कि 2020 के बाद से गहलोत और पायलट के बीच में बगावती सुर लगातार देखने को मिल रहे हैं और रीज़न कहीं ना कहीं ये है कि पायलट, माफ़ कीजिएगा, गहलोत भले ही मुख्यमंत्री बन गए हों, लेकिन उसमें पायलट की भी काफ़ी जो है बड़ी अहम भूमिका थी। और अब अगर बात करी जाए तो ये साफ तौर पर कहा जा रहा है कि अगर गहलोत मुख्यमंत्री बनने की जो जिद लगातार पकड़े हुए हैं उसी पर अडिग रहते हैं तो चुनाव में हार होना तय है, क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी से लेकर पेपर लीक और तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिसको कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी भुना लेगी। और आप, आप और हम लगातार ये भी बताते आ रहे हैं जनता को कि आने वाले वक्त में लगभग 12 फरवरी के आसपास कहा जा रहा है कि पीएम मोदी की बड़ी रैली होने वाली है और वो कहीं ना कहीं गुर्जर समाज से लेकर तमाम योजनाओं का इसमें ऐलान होगा। तो अगर कांग्रेस आलाकमान अभी बड़ा फैसला नहीं लेता तो फिर बहुत देर हो जाएगी।
आ, लेकिन यहाँ <laughs> पैच। लेकिन अगर यहाँ पर देखा जाए तो दूसरी बात ये भी सामने आई कि प्रदेश अध्यक्ष एक समय पर यहाँ ashok gehlot भी थे और यहाँ पर गहलोत ने ही ये बात कही कि जब मैं प्रदेशाध्यक्ष था तो यहाँ पर पार्टी आसानी से जीतती नजर आई थी, जबकि अभी तक जानकारी ये सामने आई थी कि पायलट के चेहरे पर चुनाव लड़ा जा रहा था इसलिए जीत हासिल हो रही थी। तो क्या लगता है जब बार बार गहलोत ये बात कह रहे कि प्रदेशाध्यक्ष वो थे तो इसलिए जीते, तो ये जिम्मेदारी क्या उन्हीं को नहीं संभाल लेनी चाहिए फिर?
देखिए, गहलोत की अगर बात करी जाए तो जादूगर उनका नाम ऐसे ही नहीं है, सारे सियासी दावपेच उन्हें अच्छे से आते हैं और यही वजह है कि अभी तक वो मुख्यमंत्री के पद पर बने हुए हैं। शायद कोई और इंसान होता, कोई और राजनेता होता तो शायद इस पद को छोड़ देता और ये कहता कि बचे हुए आठ महीने हैं, यहाँ पर मुख्यमंत्री के तौर पर पायलट रहे और पायलट तमाम तगड़े फैसले ले सकते थे, जिससे हम लगातार देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी भी चुनाव से पहले ऐसा करती हुई नजर आती है। एंटी इनकम्बेंसी का मुद्दा खत्म हो जाता, पेपर लीक के मामले में एक बड़ी जांच बिठा दी जाती है और पायलट ये कहते हैं कि मैं तो मुख्यमंत्री बना हूं और जांच हो रही है, जो भी पकड़ा जाएगा उसे दोषी, दोषी करार दिया जाएगा, उसे, उसे सजा दे दी जाएगी। तो यहाँ पर तमाम ऐसे मुद्दे जिनसे बचा जा सकता था, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष और तमाम जो मुद्दे लगातार कहे जा रहे हैं, बातें कही जा रही हैं, वो पूरी तरह से बेकार हैं और ये सिर्फ दिल बहला देने वाली बात है कि चुनाव से पहले आपने एक खिलौना पकड़ा दिया और पायलट कहीं ना कहीं इस इन तमाम चीज़ों से मुझे नहीं लगता कि खुश होते हुए नजर आएंगे।
जी आ, लेकिन यहाँ पर एक और बड़ी जानकारी ये सामने आई कि एक तो मुस्लिम समाज और दूसरा यहाँ पर देखा जाए तो गुर्जर समाज, ये दोनों ही बहुत ज़्यादा अहम भूमिका निभाते हुए नजर आते हैं गुजर-, यहाँ पर rajasthan में कि जिता भी सकते हैं किसी पार्टी को और हरा भी सकते हैं। हमने देखा पिछली बार बीजेपी के साथ गुर्जर समाज ने क्या किया था, क्योंकि सोलह लोग उतारे गए तो उसमें से एक भी नहीं जीता। अब यहाँ पर देखा जाए तो असदुद्दीन ओवैसी भी मैदान में उतर आए हैं, अरविंद केजरीवाल तो पहले ही उतर चुके थे, अब यहाँ पर उसी जगह उतरे जो यहाँ पर गुर्जर समाज का गढ़ कहलाता है, यानी कि टोंक में, और इसमें कुछ एरिया ऐसा है जो मुस्लिम बाहुल्य भी है। तो क्या लगता है कि जो एक तो जादूगिरी है कहते हैं यहाँ पर गहलोत की और रणनीतिकार कहते हैं यहाँ पर पायलट की, तो क्या वो कहीं ना कहीं ओवैसी के सामने फेल होती नजर आ सकती है?
देखिए, मुझे नहीं लगता कि rajasthan में ओवैसी एक बड़ा मुद्दा है, क्योंकि अगर यूपी की बात करी जाए या फिर जिस तरीके से और जगह पर ओवैसी चुनाव लड़ते हुए नजर आए और ये माना जा सकता है कि वहां पर उनका प्रभुत्व अच्छा खासा होता है, सीट भले ही वो ना जीते लेकिन वोट काट देते हैं। यहाँ पर ऐसी चीज़ें होती हुई मुझे नहीं लगता कि नजर आएंगी, क्योंकि अगर पायलट की बात करी जाए, गहलोत की बात करी जाए, भले ही चुनाव में हार हासिल हो लेकिन वोट बैंक पर इतना ज़्यादा ओवैसी की वजह से असर नहीं पड़ेगा। जो असर डालेंगे वो अरविंद केजरीवाल डालेंगे और बीजेपी डालेगी। अरविंद केजरीवाल चूंकि जिस तरीके से लगातार सियासी राजनीति में अपना कद तेजी से बढ़ाते हुए नजर आए, मुझे लग रहा है कि असल चुनौती जो अगर कांग्रेस को बीजेपी के साथ या बीजेपी के बाद है वो अरविंद केजरीवाल से ही है।
जी आ, शुक्रिया कपिल। यहाँ पर अब देखा जाए यहाँ पर तो और भी सवाल लगातार अभी भी बनते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ ये भी आपको बता दूं कि यहाँ पर sachin pilot को बड़ी जिम्मेदारियां देने का फैसला किया जा रहा है। प्रदेशाध्यक्ष की बात की जा रही है, लेकिन यहाँ पर सुखजिंदर सिंह रंधावा ने डिप्टी सीएम पद के लिए भी कह दिया था। तो अबरार मेरे साथ यहाँ पर है, उनसे सवाल लेंगे और ये जानेंगे कि अगर डिप्टी सीएम पद यहाँ पर अभी भी कहीं ना कहीं पायलट को मिलता है या प्रदेशाध्यक्ष के लिए उन्हें आगे किया जाता है, क्योंकि बहुत बड़ी भूमिका यहाँ पर प्रदेशाध्यक्ष की भी रहती है। तो क्या लगता है कि इस जिम्मेदारी के लिए खुद पायलट और उनके समर्थक मानते हुए नजर आएंगे, क्योंकि पार्टी को रिपीट करना है?
देखिए, इस समय जिस तरीके से sachin pilot और ashok gehlot के बीच खींचतान की स्थिति बनी हुई है, उससे सीधे तौर पर आप कह सकते हैं कि एक बड़ा जो है आप कह सकते हैं परिस्थिति यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गंभीर होती नजर आ रही है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी लगातार इस बड़े मुद्दे को सुलझाने के लिए कोशिश कर रही है, जतन कर रही है, लेकिन उसके बावजूद मामला जस का तस बना हुआ है। तो सबसे बड़ा यहाँ पर आप कह सकते हैं कि वोटों के नज़रिए से अगर देखा जाए तो जो है मामला यहाँ पर ज़्यादा फंसता नज़र तब आता है जब गुजर वोट को लेकर के बीजेपी जिस तरीके से लगातार दाव चल रही है, उससे ये माना जा रहा है कि राजनीतिक रूप से इसका सीधे तौर पर नुकसान होता हुआ नजर आ सकता है। और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि sachin pilot के जो ख़ास तौर से जो उनके समर्थन में लोग नज़र आते हैं वो भी इस वक्त कांग्रेस हाईकमान से जो है खफा नज़र आती है, क्योंकि अभी तक जिस तरीके से और जिन मुद्दों को लेकर के लगातार राजनीति देखने को मिली है, उससे यही कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी को काफ़ी ज़्यादा जो है संभल करके कदम और फैसले बढ़ाने पड़ेंगे आगे, क्योंकि अभी इस समय rajasthan में बीजेपी लगातार जो है आ, कई रणनीतियों के साथ जनता को साधने का जो है काम कर रही है।
तो एक और आखिरी सवाल मेरा यहाँ पर रहेगा कि बार-बार यही कहा जाता है कि पायलट को या तो अपनी पार्टी बनानी चाहिए, बीजेपी में चले जाना चाहिए, लेकिन बात बीजेपी में जाने की है, आपको ऐसी कौन सी वजह लग रही है कि वो बीजेपी की तरफ नहीं जा पा रहे और सिंधिया ने ये कदम उठाया था क्योंकि सिंधिया पायलट काफी अच्छे दोस्त थे और पायलट नहीं उठा पा रहे?
देखिए, sachin pilot और ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस पार्टी में जब एक साथ हुआ करते थे तो जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से उनको एक जो है देखा जाता था कई मोर्चों पर एक साथ, तो ये सारी चीज़ें पुरानी ज़रूर है, लेकिन अभी माना जाता है कि राजनीति से अलग अगर देखें तो दोनों ही नेताओं के बीच तालमेल बेहतर है। और अगर ये सारी चीज़ें आने वाले समय में और भी ज़्यादा देखने को मिलती है तो sachin pilot भी ज्योतिरादित्य सिंधिया की तरह कदम उठाने पर मजबूर हो सकते हैं। ये भी एक बड़ी जो है एक तरीके से कड़ी है इस पूरे मामले में कि कहीं जो है sachin pilot बगावत पर ना उतर जाए, क्योंकि अगर लगातार उनको नज़रअंदाज किया जाए तो जाहिर सी बात है कि उसके पीछे कोई बड़ी वजह होगी और ashok gehlot कहीं ना कहीं इस बड़े मुद्दे में बाजी मारते नजर आ रहे हैं।
जी आ, शुक्रिया अबरार। यहाँ पर अब कहीं ना कहीं सहयोगियों ने तो अपनी राय रखी और समझने की कोशिश की प्रदेशाध्यक्ष पद के लिए राजी नहीं होंगे पायलट, डिप्टी CM पद के लिए भी यहाँ पर राजी नहीं होंगे। तो क्या माना जाए कि बिना किसी जिम्मेदारी के यहाँ पर पा-, पार्टी के लिए पूरी तरीके से प्रचार प्रसार करेंगे और यहाँ पर सरकार को रिपीट कराएंगे, या फिर पार्टी कहीं ना कहीं झुकती नजर आएगी? अब इस पर अपनी राय जरूर दीजिएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।